दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं हिस्ट्री के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में 100% पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। प्यारे दोस्तों, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है इसका आंसर, और ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है और इसका आंसर मैं आपको वीडियो के दौरान बता दूंगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो पहले क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही, गुरु गोविंद सिंह जी ने, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। आ, दूसरा क्वेश्चन है, सिखों के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया? दोस्तों ये किया था गोविंद सिंह जी ने, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, सती प्रथा का अंत करने का श्रेय किसको जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा आ, सती प्रथा का अंत किया गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसके शासनकाल में ब्लैक होल दुर्घटना घटित हुई थी? तो किसके शासनकाल में दोस्तों ब्लैक होल दुर्घटना घटित हुई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सिराजुद्दौला। ठीक है, तो right answer is option C, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। देखिए 6000 क्वेश्चन आंसर्स वाली जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, अब इस मास्टर PDF के साथ में दो PDF आपको फ्री दी जाएगी करंट अफेयर 2023 की और स्टैटिक जीके की, यानी कि कुल मिला के इसमें 8000 क्वेश्चन आंसर्स आपको मिलेंगे। और ये पाँच सौ रुपये नहीं पेमेंट करना है आपको। अभी ऑफर चल रहा है दोस्तों, इस ऑफर में ये वन सेवेंटी रुपीज़ की PDF है, जिसमें आपको लाइफ टाइम ये PDF मिलने वाली है। हिंदी में ये PDF रहेगी, वन लाइनर होगी और इसमें सारे सब्जेक्ट को बहुत ही बेहतरीन ढंग से कवर किया गया है।
अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं और उस एग्जाम में दोस्तों इन किसी भी सब्जेक्ट में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आप इस PDF को जरूर ले लीजिएगा। बहुत ही कम प्राइस में सारे सब्जेक्ट कवर हो जाएंगे आपके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PDF का लिंक दिया गया है, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी PDF का लिंक ले सकते हैं। मैसेज सिर्फ इतना करना है कि सर मास्टर PDF लेनी है, उसका लिंक भेजिए तो आपको लिंक मिल जाएगा। व्हाट्सअप नंबर वैसे यहाँ पर आपको हर एक स्लाइड में लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, सुगौली की संधि जो कि 1816 ईस्वी में हुई थी, किनके बीच संपन्न हुई थी दोस्तों? राइट आंसर रहेगा ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच में, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, तो ये याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की राजधानी क्या थी? दोस्तों टीपू सुल्तान की राजधानी क्या थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा श्री रंगपट्टनम, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, वर्ष 1798 ईस्वी में लॉर्ड वेलेंजली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला भारतीय शासक कौन था? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हैदराबाद का निजाम, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नौवां क्वेश्चन है, बंगाल का द्वैध शासन कब से कब तक चला था? दोस्तों सत्रह से पैंसठ, सत्रह से पैंसठ से लेकर के सत्रह सौ बहत्तर तक, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दसवां क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई जो कि सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी, अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था इसमें? देखिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक भी करते रहिएगा, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना। और अगर आपको टॉपिक वाइज सारी वीडियोस देखनी है तो आपको यूट्यूब पर सर्च करना है only top study history playlist या पॉलिटी प्लेलिस्ट, आप बस स्टार्टिंग में Only Top Study ऐड कर देना, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी आपको हर एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रॉबर्ट क्लाइव ने, यानी कि ये राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों टीपू सुल्तान, यानी कि ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा भाई, ये याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन है, भारतीय शिक्षा का मैग्ने, मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच को, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल थे।
दोस्तों राइट आंसर रहेगा बेंटिक, यानी कि तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया था? तो सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों रॉबर्ट क्लाइव द्वारा, यानी कि फोर्टीन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। पंद्रहवा क्वेश्चन है, राज्य हड़प नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही उत्तर क्या रहेगा? राज्य हड़प नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? तो राइट आंसर इज डलहौजी द्वारा, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? दोस्तों द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? तो राइट आंसर is Lionel Curtis को, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध जो कि सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था दोस्तों, अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला था। तो right answer is Hector Munro, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। अच्छा, बक्सर का युद्ध एग्जैक्ट डेट पूरी आप नोट कर सकते हैं, 22 अक्टूबर 1764 में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कुल सात बार आक्रमण किए, जिसमें सर्वाधिक तीन बार आक्रमण किस मुगल शासक के समय में हुए? तो राइट आंसर रहेगा शाह आलम सेकंड के समय में, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, किसके समय में कलकत्ता की सॉरी कलकत्ता में प्रथम न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वारेन हेस्टिंग के आ, समय में। तो right answer is option D हो जाएगा दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ किसने संकलित किया था? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुरु अर्जुन ने, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में कहाँ हुई थी?
तो इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? श्रीरंगपट्टनम में। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये भी याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, दुनिया का पहला मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? दोस्तों दुनिया का पहला मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर इज, बिल्कुल सही उत्तर है टीपू सुल्तान को। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, किस गुरु, अ, से, सॉरी, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? गुरु अर्जुन देव ने। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 24 है, तीसरे अंगल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की? तो राइट आंसर इज श्रीरंगपट्टनम की संधि। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, बंगाल में द्वैध शासन किसने समाप्त किया था? तो वारेन हेस्टिंग ने दोस्तों, बंगाल में द्वैध शासन किसने समाप्त किया था? वारेन हेस्टिंग ने, जो कि सत्रह सौ पैंसठ में किया था, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अच्छा, 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है और मैं आशा करता हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, क्योंकि अभी मैंने इसी वीडियो में इस क्वेश्चन का आंसर बताया था। PDF लेने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड कर लीजिए, 5 स्टार की रेटिंग करना। उसके बाद में आपको यहाँ से करंट अफेयर की PDF और यूट्यूब की कई फ्री PDF मिल जाएगी। अब दोस्तों मास्टर PDF अगर आप लेना चाहते हैं तो इसमें अभी दो PDF फ्री मिल रही है, यानी कि एक्स्ट्रा दो PDF को मिला के इसमें 8000 टोटल क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे और ये मात्र वन सेवेंटी रुपीज़ की PDF है। इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके भी PDF ले सकते हैं, या फिर हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना है कि सर मास्टर PDF का लिंक भेजिए, जो हम लिंक भेजेंगे उस पर पेमेंट करना है तो PDF मिल जाएगी। दोनों ही मेथड से आप PDF ले सकते हैं। और प्यारे दोस्तों इसमें हर एक सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की PDF मिलेगी आपको, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, अगर उसमें ये सारे सब्जेक्ट पूछे जाते हैं इनमें से कोई भी, तो ये मास्टर PDF आपके मो-, मोबाइल में ज़रूर होनी चाहिए। ये बहुत हेल्प करेगी आपकी ये PDF। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।